इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Ticocit-P Tablet स्ट्रोक के इलाज में इस्तेमाल की जाने वाली दो दवाओं का मिश्रण है। यह मस्तिष्क में तंत्रिका कोशिकाओं को नुकसान से बचाता है और क्षतिग्रस्त तंत्रिका कोशिकाओं की मरम्मत करने में भी मदद करता है। यह दवा केवल डॉक्टर द्वारा बताए जाने पर ही ली जानी चाहिए। Ticocit-P Tablet को खाने के साथ या उसके बिना लिया जा सकता है। खासतौर से इसे प्रतिदिन एक ही समय पर लेने की सलाह दी जाती है। इसे हर रोज एक ही समय पर लें क्योंकि यह शरीर में दवा का निरंतर स्तर बनाए रखने में मदद करता है। इस दवा को अपने डॉक्टर द्वारा निर्धारित खुराक और अवधि में ही लें और अगर आप कोई खुराक लेना भूल गए हैं तो उसे जल्द ही ले लें। बेहतर महसूस होने के बावजूद भी दवा की कोई खुराक ना छोड़ें और इलाज का कोर्स पूरा खत्म करें। यह आवश्यक है कि डॉक्टर से बात किए बिना इस दवा को अचानक बंद न किया जाए क्योंकि इससे आपके लक्षणों की अवस्था और भी खराब हो सकती है। इस दवा के कुछ सामान्य साइड इफ़ेक्ट में हाइपरएक्टिविटी, पेट में दर्द, घबराहट और ब्लड प्रेशर घट जाना शामिल हैं। हालांकि ये अस्थायी हैं और आमतौर पर अपने आप ही ठीक हो जाते हैं। अगर ये कम नहीं होते हैं या आपको परेशान करते हैं तो कृपया अपने डॉक्टर से परामर्श लें। इस दवा को लेते समय खुद को हाइड्रेट रखने के लिए पर्याप्त मात्रा में फ्लूइड पिए क्योंकि इस दवा से डायरिया यानी कि दस्त हो सकता है। इस दवा से वजन बढ़ सकता है और इसे नियंत्रित करने के लिए आपको एक संतुलित डाइट लेनी चाहिए और नियमित रूप से व्यायाम करना चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।